अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। तो फिर आज एक बहुत ज़बरदस्त सी आप लोग के लिए रेमेडी लेके आई हूँ। एक ऐसी रेमेडी है जिससे आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा अच्छा सा ग्लो आएगा, आप लोग के फेस पर शाइनिंग आएगी, कलर भी बहुत ज़्यादा फेयर हो जाएगा और जितनी भी आप लोग की स्किन प्रॉब्लम्स हैं वो भी सॉल्व होने वाली हैं। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को लास्ट भी एंड तक वॉच करना है। आज मैं आप लोग को बताऊँगी कि हम इसको घर पे ही कैसे अप्लाई कर सकते हैं अपने फेस पे, किस तरह से आपको इसकी एप्लीकेशन करनी होगी, क्या क्या इसके बेनिफिट्स हैं जिससे हमारी स्किन क्लीन हो जाएगी। और जो भी अभी तक चैनल पे न्यू है, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो काइंडली सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए अब हम रेमेडी को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट यहाँ पे मैंने ले लिया है Multani Mitti. ये आप लोगों को मार्केट में इजीली मिल जाएगी। आपने बस यही कोशिश करनी है किसी अच्छे ब्रांड की यूज़ करें। तो हम इसमें टू टेबल स्पून Multani Mitti ऐड करेंगे। Multani Mitti हमारी स्किन को बहुत अच्छे से साफ़ करती है, हमारी स्किन को वाइट और ब्राइट करती है और हमारे फेस पे ऑयल को भी कंट्रोल करती है। तो ये बहुत ज़बरदस्त सी वाइटनिंग रेमेडी मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। इसके बाद जो हम इसमें ऐड करेंगे वो है फेयर लवली। फेयर लवली कोई भी आप यूज़ कर सकती हैं, चाहे ट्यूब वाली हो, चाहे साशे वाली हो या चाहे जार वाली हो, कोई भी आप लोग ले सकते हैं। फेयर लवली हम लोग इसमें ऐड करेंगे टू टी स्पून। हमारी स्किन को ब्राइट और वाइट करती है, बहुत अच्छा सा ग्लो लेके आती है। इंस्टेंट वाइटनिंग हम मास्क रेडी कर रहे हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे फेयर लवली। फेयर लवली हम इसमें ऐड कर देंगे। जितनी भी आप लोग क्वांटिटी से मास्क बना रहे हैं इसी हिसाब से आप इंग्रेडिएंट्स ऐड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा aloe vera gel. Aloe vera gel हम इसमें ऐड करेंगे। आप लोग फ्रेश भी ले सकते हैं और मार्केट वाली भी एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। तो यहाँ हम टू टीस्पून इसमें एलोवेरा जेल ऐड करेंगे। एलोवेरा जेल हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारी स्किन को सॉफ्ट स्मूथ करता है, हमारी स्किन को ब्राइट करता है। और कोई भी फेस मास्क या कोई भी फेस पैक आप यूज़ करें तो उसके बाद आप एलोवेरा जेल ज़रूर अप्लाई किया करें। नेक्स्ट हमने यहाँ ले लिया है विटामिन ई के कैप्सूल। तो यहाँ विटामिन ई के टू कैप्सूल यूज़ किए हैं। इसकी जगह आप लोग वाइटनिंग कैप्सूल भी ले सकते हैं। तो यहाँ मेरे पास अभी विटामिन ई के कैप्सूल थे तो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अगर आप वाइटनिंग कैप्सूल यूज़ करें तो आप just one whitening capsule add करिएगा। तो ये जो विटामिन ई के कैप्सूल होते हैं वो आप लोग की स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। ये आपकी स्किन को सॉफ्ट करते हैं, हमारी स्किन पर जो पैचेस पड़ जाते हैं उसको भी रिमूव करता है। इस तरह से टू कैप्सूल हम इसमें ऐड कर देंगे। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे रोज़ वाटर यानी अर्के गुलाब। ये हमें इसका पेस्ट बनाना है अर्के गुलाब से। हमें इसमें पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना है। इसमें अर्के गुलाब इतना हमें ऐड करना होगा कि अच्छा सा फाइन सा पेस्ट बन के रेडी हो जाए। अब हम इस पैक की बहुत अच्छे से मिक्सिंग करेंगे। मिक्सिंग हमेशा बहुत अच्छे से करिए करें ताकि जितने भी हमने इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। इस पैक में हमने जितने भी इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं उन सब के बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलते हैं। वो स्किन वाइटनिंग के लिए बहुत बेस्ट होते हैं और इनके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। Multani mitti आप लोग के स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। यह आपके इस ऑयल को कंट्रोल करती है, आपकी स्किन से डर्ट को रिमूव करेगी और आपकी एक्ने को भी ख़त्म करेगी और ऑयली और ड्राई स्किन के लिए बहुत ही बेस्ट होती है। बहुत ही ज़्यादा इसके बेनिफिट्स होते हैं। डार्क स्पॉट्स और एक्ने स्कार्स को भी ख़त्म करती है। आपकी स्किन को टाइट करने में भी बहुत अच्छी रहती है Multani mitti. आप लोग इसको अच्छे से मिक्स करके फिर आप लोग इसको फेस पे, नेक पे अच्छे से अप्लाई करिएगा। तो यहाँ आपको मैं अपने हैंड पे अप्लाई करके दिखा रही हूँ कि अच्छे से इसको आपने किस तरह से अपने हैंड पे, फेस पे अप्लाई करना होगा, किस तरह से लेयर लगानी होगी। अच्छे से लेयर लगा के फिर हमें 10 से 15 मिनट इस मास्क को अप्लाई करके रखना होगा। ये आप मास्क आप लोग फेस पे, हैंड पे, फीट पे और नेक पे भी अच्छी तरह से अप्लाई कर सकते हैं। इस मास्क को आप अपनी बॉडी के किसी भी पार्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। ये वाइटनिंग और ब्राइटनिंग के लिए बेस्ट मास्क है। आप लोग को ये मास्क अप्लाई करने के बाद बिल्कुल भी बात नहीं करनी है और इसको हमें अच्छे से ड्राई करना होगा, वेट बिल्कुल भी नहीं रखना होगा, क्योंकि इस मास्क से हमारी स्किन टाइट होती है और हमें अप्लाई करने के बाद बिल्कुल भी बात नहीं करनी होगी। ये आप लोग देख सकते हैं मेरा मास्क अच्छी तरह से ड्राई हो गया है। हमें इस तरह से ही इस मास्क को ड्राई करना होगा। अच्छे से इस मास्क को ड्राई करने के बाद आप रोज़ वाटर या सिंपल वाटर से इसको वेट करेंगे। वेट हम लोग इसलिए कर रहे हैं कि ताकि मसाज कर सकें। मसाज हमें अच्छी तरह से करना होगा और मसाज करने के बाद आप अपने फेस को वॉश करेंगे। मसाज मैंने आप लोग को पहले भी बताया है कि सर्कुलर मोशन में किया करें। अच्छे से हमें पाँच मिनट तक सॉफ्ट हैंड से मसाजिंग करनी होगी और इंशाल्लाह जब आप इस मास्क को वॉश करेंगे तो बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। ये देख सकते हैं मैंने अपने हैंड को वॉश कर लिया है, कितना वाइट और फेयर हो गया है, बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिले हैं। मेरे हैंड में जितनी भी डर्ट थी, जितनी भी मैल थी, वो सब उतर गई है और मेरे हैंड कितना ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। आप भी जब इस मास्क को अप्लाई करेंगे आपको भी इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। आपने जब इस मास्क को अप्लाई करना है तो अप्लाई करने के बाद इसके रिज़ल्ट के बारे में फ़ीडबैक ज़रूर देना है comment box में और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।